हाँ सौम्य बेटा, आप कैसे हो? मैं भी ठीक हूँ बेटा। तो कैसा रहा आपका दशहरा का छुट्टी? चलो बढ़िया है। बस देखेंगे पाँच मिनट कौन कौन ज्वाइन करेगा, फिर हम क्लास स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना? गुड आफ्टरनून बंटी, कैसे हो बेटा? गुड आफ्टरनून रश्मि बेटा, कैसे हो आप लोग? मैं भी ठीक हूँ बेटा, बस दो दिन छुट्टी रही, तुम लोग से मिलने का मौका नहीं मिला, याद आ रही थी हमको। हाँ रश्मि बेटा, मैं भी ठीक हूँ। तेज प्रताप यादव बेटा, आप ठीक हो? सब लोगों को आवाज सुनाई दे रही है ना? गुड आफ्टरनून तेज प्रताप। हाँ तेज प्रताप बेटा, आप कैसे हो? चलो फिर क्लास स्टार्ट कर दें। मैं भी ठीक हूँ बेटा, एकदम फर्स्ट क्लास। फिर क्लास स्टार्ट कर दें? ओके। तो बेटा आप लोगों को याद होगा, हमने अपनी पिछली क्लास में आपको बैक्टीरिया का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस स्टार्ट कराया था, है ना? उसमें हमने बैक्टीरिया का हार्मफुल एक्टिविटीज पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे बैक्टीरिया के यूजफुल एक्टिविटीज। तो हम पढ़ क्या रहे हैं बेसिकली? हम पढ़ रहे हैं बैक्टीरिया का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। थोड़ा सा मुझे लिखने दीजिए, एक मिनट। हाँ जी, तो हम पढ़ रहे थे economic importance of bacteria, economic importance of bacteria.
Economic importance of bacteria. इसमें हमने पहला वाला पार्ट जो कि क्या था, हार्मफुल एक्टिविटीज ऑफ बैक्टीरिया, वो हम खत्म कर चुके हैं अपनी पिछली वाली क्लास में। आज हम पढ़ेंगे बेटा useful activities of bacteria. Bacteria सिर्फ हार्मफुल नहीं होते, बैक्टीरिया हमारे फ्रेंड्स भी हैं, ये हमारे लिए यूजफुल भी होते हैं। बैक्टीरिया के यूजफुल एक्टिविटीज। ओके, तो सबसे पहले बेटा जी हम बात करेंगे अमोनिफिकेशन और अमोनिफाइंग बैक्टीरिया की। बैक्टीरिया का पहला useful activity is ammonification. Okay, ammonification में जिन बैक्टीरिया का उपयोग होता है, जो बैक्टीरिया यूज होते हैं, उन बैक्टीरिया को हम अमोनिफाइंग बैक्टीरिया बोलते हैं। ठीक है ना जी। अब अमोनिफिकेशन क्या है बेटा, आप देखिए, प्रोटीन लिखूँगा मैं, प्रोटीन कहाँ पर होगा ये प्रोटीन? प्रोटीन जो कि डिकेइंग एनिमल्स और प्लांट बॉडीज में होता है। प्रोटीन मैं लिखूँगा ब्रैकेट में, present in dead, D E A D O लिखना था, dead and decaying bodies of plants and animals. Protein present in dead and decaying bodies of plants and animals. सड़ने वाली डेड बॉडीज प्लांट्स और एनिमल्स की, उनके अंदर बेटा जी प्रोटीन होता है। तो जब ये डेड बॉडीज सॉइल में आती हैं, सॉइल में इन डेड बॉडीज के प्रोटीन के ऊपर एक्ट करते हैं कुछ बैक्टीरिया। उन बैक्टीरिया को बेटा जी हम बोलते हैं अमोनिफाइंग बैक्टीरिया।
अमोनिफाइंग बैक्टीरिया, शॉर्ट में लिखा मैंने BACT बैक्टीरिया, राइट। ये अमोनिफाइंग बैक्टीरिया इस प्रोटीन को, जो कि dead bodies of plants and animals में होता है, इस प्रोटीन को कन्वर्ट करते हैं इनटू अमोनिया, राइट। मैं किसकी बात कर रहा हूं? Dead bodies of plants and animals soil में होती है। हाँ, जब सॉइल के अंदर उनका डिकेइंग स्टार्ट होता है, सड़ने लगती हैं, तो कैसे सड़ने लगती हैं? उनके ऊपर बेटा जी अमोनिफाइंग बैक्टीरिया आते हैं। उनके अंदर, उन डेड बॉडीज के अंदर जो सॉइल में होती हैं, उनके अंदर जो प्रोटीन होता है, ये अमोनिफाइंग बैक्टीरिया उसी प्रोटीन को अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं। इस प्रोसेस को, कौन सा process? Process of conversion of protein of the dead and decaying plants and animals into ammonia. The process is known as ammonification. इसी प्रोसेस को अपन बोलते हैं क्या? अमोनिफिकेशन। और अमोनिफिकेशन सॉइल में होती है बाय मींस ऑफ बैक्टीरिया, जिनको हम बोलते हैं अमोनिफाइंग बैक्टीरिया। ठीक है, अमोनिफाइंग बैक्टीरिया का बेटा जी मैं एग्जांपल दूंगा। Ammonifying bacteria for example Bacillus vulgaris. Bacillus vulgaris एक अमोनिफाइंग बैक्टीरियम है। बैसिलस मैंने लिखा, आपको मैं पढ़ा चुका हूं। बैसिलस है तो मतलब ये रॉड शेप्ड होगा। दूसरा एग्जाम्पल बेटा बैसिलस माइकोइडिस। बैसिलस माइकोइडिस भी एक अमोनिफाइंग बैक्टीरियम है, ठीक है ना। तीसरा एग्जाम्पल मैं लिखूंगा बैसिलस रैमोसस। बैसिलस रैमोसस ये भी एक अमोनिफाइंग बैक्टीरियम है। चौथा एग्जाम्पल मैं लिखूंगा बैसिलस सबटिलिस, ये भी एक अमोनिफाइंग बैक्टीरियम है। बेटा ये सारे अमोनिफाइंग बैक्टीरिया सॉइल में होते हैं और सॉइल में ही ये अमोनिफिकेशन प्रोसेस को कंडक्ट करते हैं, जिसमें ये डेड बॉडीज का प्रोटीन अमोनिया में कन्वर्ट कराते हैं। ठीक है ना जी। तो सॉइल के अंदर जब अमोनिया आया तो हम बोलेंगे सॉइल के अंदर अमोनिया आया तो सॉइल अमोनिया रिच हो गया। अमोनिया रिच मतलब सॉइल में नाइट्रोजन कंटेंट बढ़ गया, तो सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होगी ना, होगी कि नहीं? यस होगी। ठीक है ना, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी है क्या? चलिए जी, मैं बेटा दूसरा फंक्शन लिखूंगा, दूसरा यूजफुल एक्टिविटी लिखूंगा, नाइट्रिफिकेशन।
नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस, ठीक है, देखते जाओ। नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस में क्या होता है? अब सॉइल में अमोनिया आ चुका है, हाँ, सॉइल का अमोनिया कन्वर्ट होगा इनटू नाइट्राइट्स। नाइट्राइट, अगर आपको नाइट्राइट का फॉर्मूला लिखना होगा तो आप लिखेंगे NO2 negative. NO2 negative मतलब ये इनकम्प्लीट कंपाउंड है बेटा, आयनिक कंपाउंड है ना। नाइट्राइट में एग्जांपल दूं, potassium nitrite, ammonium nitrite, sodium nitrite, ऐसे कंपाउंड सॉइल में बनेंगे। अब मैंने नाइट्राइट जनरल में लिखा, मतलब इसके साथ कुछ भी हो सकता है। It can be potassium nitrite, sodium nitrite, ammonium nitrite, कुछ भी हो सकता है, है ना। नाइट्राइट आयन मैंने यहां पर लिखा, it is an ion. तो सॉइल में होता क्या है, जो अमोनिया सॉइल में आ चुका है अमोनिफिकेशन प्रोसेस से, उस अमोनिया का कन्वर्जन होता है इनटू नाइट्राइट, ठीक है ना। एंड सॉइल के अंदर ही बेटा जी ये नाइट्राइट कन्वर्ट होगा into nitrate, nitrate ions NO3 negative, ठीक है ना। नाइ-, अमोनिया नाइट्रेट में कन्वर्ट होगा with the help of bacteria. उन बैक्टीरिया का नाम है नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोमोनास, है ना। और नाइट्राइट नाइट्रेट में कन्वर्ट होगा with the help of bacteria which are known as Nitrobacter, Nitrobacter, ठीक है। तो टोटल जो प्रोसेस है, कौन सा प्रोसेस? ऐसा प्रोसेस जिसमें अमोनिया पहले नाइट्राइट में कन्वर्ट होगा and this nitrite is converted into nitrate. This whole process is known as nitrification. तो अगर आपसे कोई पूछेगा यार नाइट्रिफिकेशन क्या होता है, आप बोलोगे नाइट्रिफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें अमोनिया कन्वर्ट होगा into nitrate, but directly convert हो, नहीं होगा नाइट्रेट में, पहले नाइट्राइट में कन्वर्ट होगा, बाद में नाइट्रेट में। और ये नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस होती है कुछ बैक्टीरिया की वजह से। उन बैक्टीरिया को बेटा हम बोलते हैं नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। क्या? नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया के हमने दो एग्जाम्पल दिए यहां पर। एक का नाम है नाइट्रोसोमोनास ये रहा, और दूसरे का नाम है नाइट्रोबैक्टर। दोनों नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोफैक्टर नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है, और नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया हेल्प करते हैं नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस में, जिसमें अमोनिया नाइट्रेट में कन्वर्ट होगा। ठीक है, नाइट्रोसोमोनास पहले अमोनिया को नाइट्राइट में कन्वर्ट करेगा, then Nitrobacter nitrite को नाइट्रेट में कन्वर्ट करेगा। इस पूरी प्रोसेस को नाइट्रिफिकेशन बोलेंगे। ठीक है ना? अगर आपको कोई पूछेगा आपसे कि नाइट्रिफिकेशन क्या होती है, आपको डायरेक्टली बोलना है nitrification is a process in which ammonia is converted into nitrate. और ये प्रोसेस होती है with the help of bacteria, जिनको हम नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया बोलते हैं, जैसा मैंने यहाँ पर लिखा। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया दो तरह के होते हैं, नाइट्रोसोमोनास एंड नाइट्रोबैक्टर। नाइट्रोसोमोनास पहले अमोनिया को नाइट्राइट में कन्वर्ट करेगा, then दूसरा टाइप नाइट्रोबैक्टर नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट करेगा। बता बेटा, इसमें कोई दिक्कत है, परेशानी है? अगर है कोई डाउट तो पूछो, नहीं है तो फिर स्क्रीनशॉट लेके डन कर दो। ग्रेट। हाँ सौम्या बेटा, तेज प्रताप स्क्रीनशॉट लेके बेटा डन कर दो। हाँ बेटा सौम्या, बहुत सही। तो मैं अगले पेज पे चलूं। ग्रेट। देखिए बेटा, तीसरा एक्टिविटी, यूजफुल एक्टिविटी मैं आपको बैक्टीरिया का बताता हूँ, that is nitrogen fixation. Nitrogen fixation, nitrogen fixation ये भी बैक्टीरिया की मदद से होती है। तो क्या है नाइट्रोजन फिक्सेशन? नाइट्रोजन फिक्सेशन ऐसा प्रोसेस है जिसमें atmospheric nitrogen, atmospheric nitrogen, atmospheric nitrogen, बेटा आपको पता है हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन सबसे ज्यादा क्वांटिटी में होता है, 78%, और वो नाइट्रोजन होता है मॉलिक्यूलर फॉर्म में N2। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन में यही एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कन्वर्ट होता है into nitrogenous compounds, into nitrogenous compounds.
Which can be used, which can be used by plants directly, जो प्लांट्स डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। नाइट्रोजन जो N2 है ना, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, प्लांट इसको यूज नहीं करता, यूज कर ही नहीं सकता, क्योंकि प्लांट के पास ऐसी मशीनरी नहीं होती जो इस डायरेक्टली एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को यूज करे। ये प्लांट के लिए किसी काम का नहीं है। दैट इज वाई इस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को पहले कन्वर्ट होना पड़ता है इनटू नाइट्रोजीनियस कंपाउंड्स, जिनको प्लांट यूज कर सकता है। एक मिनट बेटा, बेटा एक मिनट, आप एक मिनट वेट करो, एक मिनट।
हाँ जी बेटा, आ, तो कहाँ थे हम? मैंने आपको बताया कि प्लांट्स ना डायरेक्टली एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को यूज नहीं कर सकते, ये उनके लिए किसी काम का नहीं। इसीलिए आ, एक मिनट बेटा, हाँ, तो प्लांट्स ना एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, that is why ये प्लांट्स नाइट्रोजन को यूज करने से पहले चाहते हैं कि ये नाइट्रोजन कन्वर्ट हो इनटू यूजेबल फॉर्म्स। और यूजेबल नाइट्रोजनस कंपाउंड्स प्लांट के लिए कौन से होते हैं, मैं आपको कुछ नाम बताता हूं। आप ammonium salts, for example ammonium salts, ammonium salts, okay, ammonium salts. तो ऐसा प्रोसेस जिसमें एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन ऐसे नाइट्रोजन कंपाउंड्स में कन्वर्ट होगा जो प्लांट डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, like ammonium salts, directly absorb कर सकते हैं प्लांट्स इनको। ऐसे प्रोसेस को बेटा जी बोलते हैं nitrogen fixation. And this nitrogen fixation occurs with the help of bacteria. उन बैक्टीरिया को बेटा हम बोलते हैं nitrogen fixing bacteria, nitrogen fixing bacteria, ठीक है ना। Nitrogen fixing bacteria, they are also known as diazotrophic bacteria, diazotrophic bacteria. क्यों इनको डाइएजोट्रॉफिक बैक्टीरिया बोलते हैं बेटा? क्योंकि nitrogen fixation is also known as diazotrophy.
तो जो बैक्टीरिया डाइएजोट्रॉफी में मदद करेंगे उनको हम डायजोट्रॉफिक बैक्टीरिया बोलेंगे ना, ठीक है ना। तो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जब नाइट्रोजनियस कंपाउंड्स में कन्वर्ट होगा with the help of nitrogen fixing bacteria और डाइएजोट्रॉफिक बैक्टीरिया, ऐसी प्रोसेस को हम डायजोट्रॉफी बोलते हैं या नाइट्रोजन फिक्सेशन बोलते हैं। ओके, इज इट ओके? आप देखिए बेटा, नाइट्रोजन फिक्सेशन ना दो टाइप्स का होता है, एक symbiotic nitrogen fixation, symbiotic nitrogen fixation, और दूसरा भी है जिसको हम एसिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन बोलते हैं। पहले हम ये वाला देखेंगे, सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन। देखिए बेटा, some bacteria live symbiotically, some bacteria live symbiotically. मैं आपको पिछली से पिछली वाली क्लास में सिम्बायोसिस समझा चुका हूं बेटा जी। मैंने आपको बताया था सिम्बायोसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ रहेगा और दोनों को बेनिफिट मिलेगा। तो यहां पर बैक्टीरिया किसी के साथ रहते हैं और दोनों को बेनिफिट मिलता है, ऐसे बैक्टीरिया को हम बोलेंगे सिम्बायोटिक बैक्टीरिया। तो कुछ बैक्टीरिया सिम्बायोटिकली रहेंगे, सिम्बायोटिकली रहने के साथ साथ वो क्या करेंगे, नाइट्रोजन फिक्सेशन। हेलो, वही को नेम फोन। हाँ जी, तो एग्जाम्पल में लिखूंगा मैं सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया का। फॉर एग्जाम्पल राइजोबियम, राइजोबियम ये एग्जाम्पल मैं बेटा आपको बता चुका हूं पिछली क्लास में, मैंने आपको बताया था राइजोबियम रहता है root nodules of leguminous plants में। लेग्यूमिनस प्लांट्स के रूट्स में कुछ ग्रेन्स होते हैं, उनको हम नॉड्यूल्स बोलते हैं, उन्हीं के अंदर राइजोबियम बैक्टीरिया रहते हैं। तो leguminous plant in rhizobium bacteria को जगह देता है रहने के लिए, और बदले में राइजोबियम बैक्टीरिया क्या काम करते हैं, ये इस लेग्यूमिनस प्लांट को एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कन्वर्ट करा के देते हैं इनटू यूजेबल फॉर्म। समझ आ रही है बात? हो गया ना ये एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो राइजोबियम बैक्टीरिया ये कहां रहते हैं? Living symbiotically Living symbiotically in root nodules, root nodules of leguminous plants. Okay, एक मिनट बेटा। ओके, तो राइजोबियम लेग्यूमिनस प्लांट्स के रूट नॉड्यूल्स में रहता है, दोनों को बेनिफिट मिलता है। राइजोबियम को रहने के लिए जगह मिलती है और लेग्यूमिनस प्लांट को यही rhizobium bacterium atmospheric nitrogen convert करा के देता है इनटू यूजेबल फॉर्म्स। इसलिए ये एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। तो मैंने पहले ही लिखा symbiotic nitrogen fixation. Symbiotic nitrogen fixation करने वाले बैक्टीरिया का पहला एग्जाम्पल राइजोबियम। कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो मुझे बताना, है ना। दूसरा बेटा एग्जाम्पल मैं लिखूँगा एजोस्पाइरिलम। एजोस्पाइरिलम ये भी एक बैक्टीरियम का नाम है बेटा जी। Azospirillum, Azospirillum is a bacterium. कौन सा bacterium? Again a nitrogen fixing bacterium. ये कहां पर रहता है? It lives in root nodules of cereals, root nodules of cereals. Cereals जानते हैं बेटा किनको हम बोलते हैं? Wheat, rice, maize plants. Wheat, राइस, मेज, बेटा इनको हम सीरियल्स बोलते हैं। इन्हीं प्लांट्स के रूट्स के नॉड्यूल्स में रहता है एजोस्पाइरिलम। अगेन ये एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, मतलब एजोस्पाइरिलम इन प्लांट्स को एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कन्वर्ट करा के देगा into usable forms like ammonium salt, और बदले में ये सीरियल प्लांट्स के रूट्स इस एजोस्पाइरिलम को रहने के लिए जगह देंगे। हो गया ना म्यूचुअल रिलेशनशिप, दोनों को बेनिफिट मिल रहा है ना। So this type of association is mutualism, या इसको सिम्बायोसिस भी बोल सकते हैं। बेटा मैं तीसरा एग्जाम्पल लिखने जा रहा हूं, Aerorhizobium, A E R O, Aerorhizobium. Aerorhizobium भी एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियम है, एक डाई एजोट्रॉफिक बैक्टीरियम है, और ये कहां पर रहता है? It lives in the stem nodules of plant Sesbania. एक प्लांट है बेटा, उसका नाम है सेस्बेनिया। सेस्बेनिया के स्टेम्स में हल्के से नॉड्यूल्स बनते हैं, उन्हीं नॉड्यूल्स के अंदर रहता है एरोराइजोबियम। और वही काम क्या, नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा। ठीक है, यहां तक क्लियर? कोई दिक्कत, कोई डाउट है तो प्लीज टेल मी, अगर नहीं है तो स्क्रीनशॉट लेके डन कर दो जल्दी से। बहुत बढ़िया, मैं आगे चलूं? हाँ तेज प्रताप आपने ले लिया, बंटी स्क्रीनशॉट हो गया, बंटी बेटा स्क्रीनशॉट हो गया आपका? हाँ चलो फिर मैं आगे चलता। एक और एग्जाम्पल मैं दूंगा बेटा, फ्रैंकिया। एक बैक्टीरियम है जिसका नाम है फ्रैंकिया। अगेन फ्रैंकिया एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियम है, एक डाई एजोट्रॉफिक बैक्टीरियम है। ये कहां पर रहता है? It lives in, lives in root nodules of non-leguminous plants. Root nodules of non-leguminous plants. Non-leguminous देखो बेटा, लेग्यूमिनस प्लांट्स में आते हैं पीस, ग्राम, चना। चना जो हम खाते हैं ना, वही चने वाला प्लांट, मटर वाला प्लांट, हाँ, बीन्स वाला प्लांट, ये सारे लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं। नॉन लेग्यूमिनस प्लांट्स मतलब जो लेग्यूमिनस प्लांट नहीं हो, तो ये रहता है in the root nodules of non leguminous plants. And वहाँ पर ये क्या काम करेगा? वहाँ पर ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा, मतलब एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा प्लांट के लिए। ठीक है जी। दूसरा हम बोलेंगे asymbiotic nitrogen fixation. Asymbiotic nitrogen fixation, इसमें बात करनी है हमको उन बैक्टीरिया की जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करेंगे लेकिन किसी के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन में नहीं रहेंगे, फ्री लिविंग होंगे, किसी के साथ म्यूचुअल रिलेशन में नहीं रहेंगे। ठीक, तो मैं यहाँ लिखने वाला हूँ क्या, some bacteria occur freely, occur freely in soil and perform nitrogen fixation and perform nitrogen fixation. ठीक है जी। They occur freely in the soil. ये किसी के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन में नहीं रहते, अलग रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये सॉइल में एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को यूजेबल फॉर्म्स में कन्वर्ट कराते हैं। एग्जाम्पल में हम लिखेंगे एजोटोबैक्टर, एजोटोबैक्टर। दूसरा एग्जाम्पल बेटा क्रोमैटियम, ये बैक्टीरिया का नाम है, बहुत सारे बैक्टीरिया हैं हमारे नेचर में। क्लॉस्ट्राइडियम, लेकिन याद रखें बेटा मैंने आपको क्लॉस्ट्राइडियम बॉट्यूलिनियम का नाम बताया है, यहाँ पर क्लॉस्ट्राइडियम लिखा लेकिन बॉट्यूलिनियम वाला स्पीशीज का मेंशन मैंने नहीं किया। क्लॉस्ट्राइडियम बॉट्यूलिनम के बगैर जो क्लॉस्ट्राइडियम की स्पीशीज है उनकी बात हो रही है यहाँ पे। They are responsible for fixation of atmospheric nitrogen. ठीक है ना। <coughs> रोडोस्पाइरिलम, रोडोस्पाइरिलम, रोडोस्पाइरिलम के बाद मैं लिखूँगा रोडोसीडोमोनास। जितने आप याद रखोगे उतना अच्छा। Rhodo Pseudomonas, S E U D O M O N A S, Rhodomicrobium, Rhodomicrobium. जितने भी मैंने यहाँ पर मेंशन किए, छह, छह बैक्टीरिया का नाम मैंने यहाँ पर मेंशन किया, ये सारे के सारे एसिम्बायोटिक या free living, free living nitrogen fixing bacteria हैं। ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट कराते हैं into usable forms of nitrogen in the soil, और फिर सॉइल में यही नाइट्रोजीनियस कंपाउंड्स, यही usable forms of nitrogen plant absorb करता है और प्लांट को नाइट्रोजन की कमी महसूस नहीं होती। ठीक है ना जी? तो क्या-क्या सीखा हमने, मैं यहाँ पर मेंशन करूँगा। एक मैंने बेटा आपको बताया अमोनिफिकेशन। अमोनिफिकेशन में body protein of dead plants and animals वो कन्वर्ट होता है into ammonia in the soil by the process of, by the help of ammonifying bacteria. दूसरा बेटा मैंने आपको बताया नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया अमोनिया को कन्वर्ट करते हैं into nitrites and nitrates, again कहां पर? सॉइल में ही। और तीसरा बेटा जी मैंने आपको बताया नाइट्रोजन फिक्सेशन। अगर आप ध्यान दें बेटा तो ये तीनों चीजें ammonification, nitrification and nitrogen fixation, इन तीनों प्रोसेसेस से सॉइल के अंदर नाइट्रोजीनियस कंपाउंड्स का क्वांटिटी बढ़ ही जाता है ना। All these three they increase the quantity of, they increase the quantity of nitrogenous compounds in the soil. इनकी वजह से सॉइल में नाइट्रोजीनियस कंपाउंड्स का क्वांटिटी बढ़ जाता है। तो हम ये बोल सकते हैं ना कि ये सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन एक न्यूट्रिएंट है प्लांट के लिए। तो इनडायरेक्टली हम बोलते हैं अमोनिफिकेशन, नाइट्रिफिकेशन और नाइट्रो-, नाइट्रोजन फिक्सेशन, ये सारी प्रोसेसेस बैक्टीरिया की मदद से ही होती हैं और इन सारी प्रोसेसेस से सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज हो जाती है। So these three processes increase the fertility of soil.
Increase the fertility of soil. But ध्यान रहे, ये तीनों processes ammonification, nitrification and nitrogen fixation, ये तीनों प्रोसेसेस बैक्टीरिया के बगैर नहीं हो सकते। They occur only and only with the help of bacteria. With the help of bacteria. ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं ना, सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है इन्हीं बैक्टीरिया की वजह से। तो ये तीन प्रोसेसेस सॉइल की फर्टिलिटी करते हैं increase with the help of bacteria. कौन कौन से bacteria? Ammonifying bacteria, nitrifying bacteria and nitrogen fixation bacteria. बताओ बेटा, इसमें कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत है? अगर नहीं है तो स्क्रीनशॉट लेके डन कर दीजिए जल्दी से बेटा। ग्रेट, आगे बढ़ूं मैं। हम लिखेंगे bacteria used in dairy products. Bacteria used in dairy products. Dairy products बेटा वो वाले प्रोडक्ट्स हैं जो दूध से बनते हैं, जो मिल्क से बनते हैं। बैक्टीरिया हमको फायदा पहुंचाते हैं डेयरी इंडस्ट्री में भी, राइट? तो bacteria are used in dairy industry. इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे कर्ड की। कर्ड, दही। कर्ड में हम क्या करते हैं, कैसे बनाते हैं? जो हमारे पास दूध होता है, milk, milk is converted into curd with the help of bacteria. Like एक बैक्टीरिया का नाम मैं लिखूंगा बेटा, नाम है स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस।
Streptococcus lactis. तो मिल्क कर्ड में कन्वर्ट होता है with the help of bacteria like Streptococcus lactis. और अगर ये यूज नहीं किया तो लैक्टोबैसिलस यूज कर सकते हैं, लैक्टोबैसिलस। आपको पता है दही कैसे बनाते हैं घर में? लैक्टोबैसिलस पूरा नाम मैं लिखूं लैक्टिस। हमारे पास अगर दूध होता है ना, तो दूध में हम थोड़ा सा दही मिलाते हैं, तीन चार ड्रॉप या एक चम्मच, बड़े से दूध का बर्तन होता है उसमें एक चम्मच दूध, एक चम्मच दही मिलाते हैं, फिर आ, कपड़ा से कवर करके रखते हैं रात भर। सुबह जब उठेंगे तो पूरा का पूरा दूध कन्वर्ट हो चुका होगा इनटू दही। तो हमने जो एक चम्मच दही उसमें डाला बेटा, उसमें एक्चुअली होता क्या है? उस दही में यही तो बैक्टीरिया होते हैं ना। उस दही में या तो स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस होंगे या तो लैक्टोबैसिलस लैक्टिस होंगे, और यही दो बैक्टीरिया दूध को कन्वर्ट करते हैं इनटू दही, मिल्क को कन्वर्ट करते हैं इनटू कर्ड। एक्चुअली बेटा जी ये बैक्टीरिया क्या करते हैं? ये बैक्टीरिया देखिए, मिल्क के अंदर एक एक मोनोसेकेराइड होता है, मिल्क के अंदर एक कार्बोहाइड्रेट होता है। That carbohydrate, that monosaccharide is known as lactose. दूध के अंदर बेटा एक मोनोसेकेराइड होता है। मोनोसेकेराइड बेटा एक टाइप का शुगर है, ध्यान रखना, हम पढ़ाएँगे आपको बायोमोलिक्यूल्स में। दूध के अंदर एक टाइप का शुगर होता है, एक टाइप का कार्बोहाइड्रेट होता है, उसका नाम है लैक्टोज। ये लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया या स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस बैक्टीरिया इसी लैक्टोज को कन्वर्ट करते हैं इनटू लैक्टिक एसिड। किसमें कन्वर्ट करते हैं बेटा? लैक्टिक एसिड में। और यही लैक्टिक एसिड फिर दूध को खट्टा बना देता है, दही में कन्वर्ट करता है। समझ रहे हैं बात? क्योंकि ये बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस हो या लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, क्योंकि ये लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं, that is why in bacteria को हम जनरली बोलते हैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। क्या बोलते हैं? Lactic acid bacteria.
तो हम बोलेंगे कर्ड दही मिल्क से बनता है। कैसे? मिल्क के अंदर अगर लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया आ जाए तो वो मिल्क के लैक्टोस को कन्वर्ट करते हैं इनटू लैक्टिक एसिड, और यही लैक्टिक एसिड मिल्क को खट्टा बना देता है, दही में कन्वर्ट करता है। लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया बेटा जी बहुत टाइप्स के होते हैं। दो एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो, एक स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस और दूसरा Lactobacillus lactis. Is it okay? Any doubt in this? No. चलिए बेटा हम दूसरा डेयरी इंडस्ट्री वाला दूसरा प्रोडक्ट का बात करेंगे। And second one is butter, मक्खन। बटर भी ना दूध से ही बनता है, है ना? ठीक है ना बेटा? यस। तो क्या किया जाता है बटर मेकिंग प्रोसेस में? सबसे पहले मिल्क ले लिया। जो गाँव में रहते हैं, गाय वाय जिनके पास है उनको पता होता है ये सब। मिल्क ले लिया, मिल्क में मैकेनिकल मेथड से मतलब उसको स्टायर किया। क्या बताऊँ मैं? अच्छा, आपने आ, हिंदी में क्या बोलते हैं, let me think. यार देखो, बर्त, एक बड़े से बर्तन में दूध लिया, उस बर्तन में एक बड़ा सा लकड़ी का वो पता नहीं क्या बोलते हैं उसको, उसको चलाते हैं, पूरा उसको छोंक देते हैं, तब जाके उस दूध में से क्रीम निकलता है। उस प्रोसेस को हम बोलते हैं चर्निंग ऑफ मिल्क। मैं लिखूँगा, मिल्क को चर्न किया जाता है, चर्निंग। पता नहीं हिंदी में क्या बोलते हैं चर्निंग को, शायद आपको पता हो। जब चर्निंग किया मिल्क का तो उससे क्रीम निकलता है, छाछ जिसको हम हिंदी में बोलते हैं छाछ। पता है किसी को? हाँ, यस। तो क्रीम निकल निकला, then इस क्रीम के ऊपर डाल दिया जाता है again lactic acid bacteria like Streptococcus lactis. इसी क्रीम के ऊपर जब स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस बैक्टीरिया पड़ेगा तो ये क्रीम कन्वर्ट होगा इनटू बटर। क्या समझे? दही जब चर्न किया जाता है उससे क्रीम निकलता है।
उस चर्न्ड क्रीम के ऊपर अटैक करते हैं lactic acid bacteria like Streptococcus lactis. और ये स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस वाले बैक्टीरिया बटर को बनाते हैं फ्रॉम क्रीम। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक और पॉइंट ऐड करना चाहूँगा बेटा। एक बैक्टीरियम है जिसका नाम है ल्यूकोनॉस्टॉक, ल्यूकोनॉस्टॉक सिट्रोवोरम। ये क्या काम करता है? It provides flavour to the butter. Butter में थोड़ा सा फ्लेवर डालता है। Is it okay बेटा? एनी डाउट इन दिस? नहीं? चलिए, तो कर्ड हो गया, बटर हो गया। तीसरा भी आप जानते हैं, बहुत बार खाया होगा, जिसको हम हिंदी में पनीर और अंग्रेजी में चीज बोलते हैं। यस, तो डेयरी प्रोडक्ट में चीज भी आएगा बेटा। चीज बनाते हैं अगेन दूध से। तो ये लिया मिल्क, इस मिल्क के ऊपर जब एक्शन करेंगे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, कौन से? वही लाइक स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस। ये जब अटैक करेगा, ये जब एक्ट करेगा मिल्क के ऊपर, तो ये इसको कर्ड में कन्वर्ट कर देगा। अब आप बोलेंगे सर ये स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस कहाँ से लाया? वही बात है बेटा, इस मिल्क में थोड़ा सा हम दही का एक चम्मच डालेंगे तो ये स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस जो दही में होंगे वो इस पूरे मिल्क को कर्ड में बदल देंगे, दही में बदल देंगे। ठीक है ना। फिर यहाँ पर प्रोसेस रुकेगी नहीं, इस कर्ड के ऊपर अगेन यही बैक्टीरिया एक्ट करेंगे। कौन से? स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस या लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। इनको हम जनरली बोलते हैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। तो Lactobacillus lactis plus Streptococcus lactis, Streptococcus lactis. तो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया इस कर्ड के ऊपर एक्ट करेंगे और इसको कन्वर्ट कर देंगे इनटू पनीर, चीज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक्टीरिया ने कितना मदद किया डेयरी प्रोडक्ट्स बनाने में।
दही ले लो, बटर ले लो, चीज ले लो, सब बैक्टीरिया की वजह से ही बनते हैं। तो useful activities of the bacteria में पहला हमने लिखा सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज कराएँगे, और दूसरा हमने लिखा ये हम, हमको हेल्प करते हैं डेयरी प्रोडक्ट्स बनाने में, लाइक कर्ड, बटर, चीज। बेटा अगर डाउट है तो बताओ, अगर नहीं है तो स्क्रीनशॉट लेके इसको भी डन कर दो जल्दी से। आगे बढ़ते हैं बेटा जी। बैक्टीरिया का एक और यूजफुल एक्टिविटी है, एक और फायदा है बेटा, हम बैक्टीरिया से एंटीबायोटिक्स हासिल कर सकते हैं। We can get antibiotics from bacteria. We can get antibiotics from bacteria. ठीक है, अब आप पहले मुझे बताइए बेटा एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं? कौन बताएगा? शाबाश, एनीवन? ये देखो मैंने सवाल पूछा और तेज प्रताप यादव भाग गया, क्या बात है। नहीं वापस आ गया। अच्छा एंटीबायोटिक्स याद था लेकिन भूल गए। कोई बात नहीं बेटा, मैं एंटीबायोटिक्स बता देता हूँ क्या होते हैं, ध्यान से सुनना। Chemical substances, antibiotics are chemical substances produced by some microorganisms, produced by some living microorganisms, produced by some living organisms. लेकिन ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स कौन से होंगे? यूजुअली ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स बेटा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आप समझ ही सकते हो, या तो बैक्टीरिया होंगे या तो फंजाई होंगे। हाँ, तो chemical substances produced by some living organisms which inhibit the growth, which inhibit the growth of other living organisms. Are known as antibiotics. Are known as antibiotics. मैं इसको समझाता हूं, ध्यान से सुनना, एक ही बार में बार बार नहीं बोलूंगा। ऐसे वाले केमिकल सब्सटेंसेस जो कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म से प्रोड्यूस होते हैं, बनते हैं, यूजुअली वो लिविंग ऑर्गेनिज्म माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स होंगे, और ये केमिकल सब्सटेंसेस बाकी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के ग्रोथ को रोकते हैं, उनको किल करते हैं। ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस को बेटा हम बोलते हैं एंटीबायोटिक्स। मैं आपको एग्जांपल दूंगा। एक एंटीबायोटिक है, उसका नाम है पेनिसिलिन। पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है, मतलब ये एक केमिकल सब्सटेंस है, है ना। पेनिसिलिन बनता है एक फंगस से। पहली बार, पहली बार पेनिसिलिन एक फंगस से निकाला गया था। It was obtained from, obtained from a fungus named Penicillium. एक फंगस से ये निकाला गया था, उस फंगस का नाम था पेनिसिलियम। अब देखो, अगर किसी एनिमल में बैक्टीरिया से इंफेक्शन हो जाए तो मतलब उस एनिमल, उस इंसान या उस एनिमल की बॉडी में बैक्टीरिया आ चुके हैं और बैक्टीरिया की वजह से वो बीमार पड़ गया है, तो डॉक्टर बोलेगा भाई तू पेनिसिलिन खा। जब पेनिसिलिन इंसान लेगा तो ये पेनिसिलिन देखो कहां से निकला, फंगस से। अब ये पेनिसिलिन जो एनिमल, जो हमारी बॉडी के अंदर बैक्टीरिया आ चुके हैं, उनको अटैक करके उनको मारने की कोशिश करेगा। तो हुआ ना बात कि पेनिसिलिन एक लिविंग ऑर्गेनिज्म से निकला, कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म से? फंगस से। और इसने क्या किया, इसने दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को किल किया या उसकी ग्रोथ को इनहिबिट किया। कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म को? बैक्टीरियम को। बताओ समझ आया? हाँ जी बेटा, बंटी, सौम्या, रश्मि, तेज प्रताप, अच्छे से समझ आया ना एंटीबायोटिक्स? हाँ, तो याद रखना बेटा, आप कुछ फैक्चुअल पॉइंट्स मैं बताने वाला हूं कि फर्स्ट discovered antibiotic, first discovered antibiotic, पहला खोजा गया एंटीबायोटिक जो था वो कौन सा था? अभी मैंने बताया, the first discovered antibiotic was penicillin, ठीक है ना। एंड ये पेनिसिलिन कहां से पहली बार निकाला गया था? It was obtained from a fungus. उस फंगस का नाम था Penicillium. The first discovered antibiotic was penicillin. It was obtained from, दोबारा मैं लिख रहा हूं, it was obtained from a fungus named as Penicillium. लेकिन हमको यहां फंगस के बारे में नहीं जानना बेटा, हम बैक्टीरिया पढ़ रहे हैं। हमको जानना है उन एंटीबायोटिक्स के बारे में जो बैक्टीरिया से निकलते हैं, है ना। तो अब देखो दूसरा फैक्चुअल पॉइंट मैं बताने वाला हूं। First discovered antibiotic from bacteria was streptomycin. First discovered antibiotic from bacteria, bacteria से निकलने वाला एंटीबायोटिक, पहला एंटीबायोटिक कौन सा था? Was streptomycin. तो अगर आपको बोलेगा कि एंटीबायोटिक को पहली बार कहां से निकाला गया था, आप बोलेंगे फंगस से, उस एंटीबायोटिक का नाम था पेनिसिलियम। लेकिन अगर आपको कोई बोलेगा कि बैक्टीरिया से निकलने वाला पहला एंटीबायोटिक कौन सा था, then the answer will be streptomycin. ठीक है ना जी। अच्छा, मैं कुछ बेटा कुछ एंटीबायोटिक्स का नाम बताऊंगा। देखिए यहां पर लिखूंगा बैक्टीरियम, क्योंकि हमको लिखना है उन्हीं एंटीबायोटिक्स के बारे में जो बैक्टीरिया से हासिल किए जाते हैं। और यहां लिखूंगा मैं एंटीबायोटिक, कौन से बैक्टीरिया से कौन सा एंटीबायोटिक हम लेंगे। फर्स्ट वन, बैक्टीरियम का नाम है Bacillus brevis. Bacillus brevis, Bacillus brevis एक बैक्टीरियम का नाम है। और बैसिलस ब्रेविस से हम एक एंटीबायोटिक हासिल करते हैं, ऑब्टेन करते हैं। उस एंटीबायोटिक का नाम है gramicidin. Gramicidin. Second one, Streptomyces griseus.
Streptomyces griseus. Streptomyces griseus बेटा एक बैक्टीरियम है, इससे एक एंटीबायोटिक निकाला जाता है, उसका नाम है स्ट्रेप्टोमाइसिन। Then मैं लिखने वाला हूँ स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुली। स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुली, इससे एक एंटीबायोटिक हम निकालते हैं, the name of the antibiotic is chloromycetin. Chloromycetin, it is also known as chloramphenicol. Chloramphenicol, right. Next one, चौथा वाला मैं लिखूं यहाँ पर, चार काफी हैं। स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरोफेशियंस, शॉर्ट में लिखूँगा एस, एस मतलब स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरोफेशियंस। स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरोफेशियंस दो तरह के एंटीबायोटिक्स देता है हमको, एक ऑरोमाइसिन, ऑरोमाइसिन का दूसरा नाम क्लोरोटेट्रासाइक्लिन, और दूसरा देगा एंड टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन। तो टेट्रासाइक्लिन और ऑरोमाइसिन, ऑरोमाइसिन का दूसरा नाम भी है क्लोरोटेट्रासाइक्लिन, ये दोनों निकलते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरोफेशियंस से। बेटा इसमें कोई दिक्कत है, परेशानी है तो बताओ, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेके डन कर दो जल्दी से। चलो मैं आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे bacteria which are used in industries. Bacteria used in industries.
Bacteria used in industries. Industries में बैक्टीरिया क्या काम करते हैं? सबसे पहला हम बताएँगे अल्कोहल फॉर्मेशन। अल्कोहल फॉर्मेशन, ये देखिए बेटा, कोई मुझे बता देगा ये क्या है? Glucose, great, it is glucose, very good. Glucose हो, फ्रक्टोज हो या कोई और ऑर्गेनिक कंपाउंड हो, उस ऑर्गेनिक कंपाउंड के ऊपर इंडस्ट्री में बैक्टीरिया डाले जाते हैं। कौन से बैक्टीरिया? सार्सिना वेंट्रिक्यूलाई। सार्सिना वेंट्रिक्यूलाई ये बैक्टीरिया है बेटा। तो क्या किया जाता है इंडस्ट्रीज में, फैक्ट्रीज में बड़े से वेरी ह्यूज बिग टैंकीज बनाई जाती हैं, टैंक्स बनाए जाते हैं। उन टैंक्स में ऑर्गेनिक मैटर जमा किया जाता है। ऑर्गेनिक मैटर मतलब ऐसी चीज जिसके अंदर काफी सारा ग्लूकोज हो, फ्रक्टोज हो या कोई कार्बोहाइड्रेट हो, ठीक है ना। फिर उस सारे सब्सटेंस के ऊपर बैक्टीरिया डाले जाते हैं। कौन से bacteria? Alcohol forming bacteria like Sarcina ventriculi. ये सार्सिना वेंट्रिकुलाई बेटा इस ऑर्गेनिक मैटर का, जो कि यहाँ पर आपने ग्लूकोज बताया, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है। इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का फर्मेंटेशन कराते हैं। क्या कराते हैं? फर्मेंटेशन। और फर्मेंटेशन से कन्वर्ट कराते हैं इसको इनटू इथेनॉल। इथेनॉल को हम इथाइल अल्कोहल भी बोलते हैं। अब आप बोलोगे सर ये फर्मेंटेशन क्या है? बिल्कुल हम बताएँगे। सो, किया क्या बैक्टीरिया ने, सार्सिना वेंट्रिकुलाई ने, इसने ऑर्गेनिक मैटर को कन्वर्ट किया into ethanol and the process is known as fermentation. What is fermentation? बेटा कोई मुझे एनएरोबिक रेस्पिरेशन बताएगा? What is anaerobic respiration? बार बार मैं बताया हूँ, मैंने जब बैक्टीरिया का रेस्पिरेशन पढ़ाया तब मैंने बताया था। बताइए फिर जल्दी से कोई एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या होती है?
कम ऑन, क्या in the absence of air? Shruti बेटा आपने बोला in the absence of air, but what in the absence of air? क्या एयर की एब्सेंस में क्या? Respiration in the absence of air, एकदम बिल्कुल सही। देखिए फर्मेंटेशन is, अगर आपको बेटा याद होगा मैंने आपको बताया था रेस्पिरेशन का मतलब सिर्फ ब्रीदिंग नहीं है, रेस्पिरेशन का मतलब है break down of food to release energy, है ना जी। तो fermentation is an anaerobic respiration. Fermentation एक एनारोबिक रेस्पिरेशन है, it is an aerobic respiration. और एनारोबिक रेस्पिरेशन का मतलब अभी आपने खुद ही बोला क्या है, इसमें होता है ब्रेक डाउन ऑफ फूड, और फूड यहां पर क्या है? Organic compound in absence of oxygen, in absence of oxygen, air नहीं बोलेंगे ऑक्सीजन बोलेंगे। तो breakdown of food in absence of oxygen is known as anaerobic respiration, it is also known as fermentation. और फर्मेंटेशन प्रोसेस में बेटा इथाइल अल्कोहल बनेगा, plus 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 carbon dioxide भी बनता है, प्लस एनर्जी भी निकलती है। तो बड़े-बड़े टैंक्स में ऑर्गेनिक मैटर भरे, भरा जाता है, उन टैंक्स के ऊपर सार्सिना वेंट्रिकुलाई बैक्टीरिया डाले जाते हैं और सार्सिना वेंट्रिकुलाई बैक्टीरिया एनारोबिक रेस्पिरेशन मतलब फर्मेंटेशन करते हैं ऑर्गेनिक मैटर का, निकालते हैं ethyl alcohol, carbon dioxide and energy. फिर इथाइल अल्कोहल वहां से हार्वेस्ट की जाती है, अलग की जाती है और इथाइल अल्कोहल को बहुत सारे वाइन प्रोडक्ट्स में यूज किया जाता है, लाइक विस्की, रम, जिन, है ना, बीर, ये चीजें बनाने में उसको यूज किया जाता है। ओके, समझ आई? मैं दूसरा बोलूंगा बेटा जी, industrial use of the bacteria is vinegar formation. Vinegar, bacteria vinegar बनाने में भी हेल्प करते हैं, ठीक है। अगेन वही प्रोसेस, लेकिन हल्का सा डिफरेंट प्रोसेस। ऑर्गेनिक मैटर लिया, ऑर्गेनिक मैटर का फर्मेंटेशन कराया, एनारोबिक रेस्पिरेशन कराया, तो उससे बनेगा इथेनॉल और इथाइल अल्कोहल। फिर इस इथाइल अल्कोहल के ऊपर डाले जाते हैं बैक्टीरिया जिनको हम बोलते हैं एसिटोबैक्टर एसिटी, Acetobacter aceti. Acetobacter aceti bacteria इस इथेनॉल को कन्वर्ट करते हैं इनटू एसिटिक एसिड, और यही एसिटिक एसिड बेटा विनेगर में होता है। Acetic acid is acetic acid, उसके साथ फिर थोड़ा सा पानी मिलाया जाता है, डाइल्यूट किया जाता है, then vinegar is formed. Vinegar मतलब उसमें एसिटिक एसिड होगा, राइट। मैंने तीसरा यूज इन इंडस्ट्री लिखूंगा, retting of fibres, retting of fibres. अब ये रेटिंग ऑफ फाइबर्स क्या है जी? देखिए, जूट प्लांट आप जानते हैं बेटा, जूट, जूट प्लांट से जूट के फाइबर्स निकाले जाते हैं, है ना। लेकिन जूट प्लांट से फाइबर्स कैसे निकाले जाते हैं? एक जूट प्लांट से फाइबर्स निकालने के प्रोसेस को हम रेटिंग ऑफ फाइबर्स बोलते हैं, और retting of fibres without bacteria नहीं हो सकती। सिर्फ जूट प्लांट से ही फाइबर्स नहीं निकाले जाते, बहुत सारे प्लांट्स हैं जिनसे हम फाइबर्स निकाल सकते हैं। One of them is jute. तो प्लांट से फाइबर निकालने के प्रोसेस को हम रेटिंग ऑफ फाइबर्स बोलते हैं, और रेटिंग ऑफ फाइबर्स में यूज होते हैं बैक्टीरिया। कौन से बैक्टीरिया? पहले मैं लिखूंगा process of obtaining fibers, process of obtaining fibers from plants like jute is known as retting of fibers. It is done by bacteria. Like Clostridium. याद रहे, क्लॉस्ट्राइडियम बॉटुलिनम नहीं है, क्लॉस्ट्राइडियम बॉटुलिनम एक हार्मफुल बैक्टीरियम है जिससे बॉटुलिज्म वाला फूड पॉइजनिंग होता है। उसके बगैर क्लॉस्ट्राइडियम के species and butyric acid bacteria, butyric acid bacteria, Clostridium species और butyric acid bacteria retting of fibres में यूज होते हैं। बेटा अगर कोई दिक्कत है, डाउट है तो बताओ, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेके डन कर दो।
ग्रेट, चलते हैं आगे। नेक्स्ट हम बोलेंगे production of vitamins. Fourth one, production of vitamins. Bacteria से हम विटामिन्स भी हासिल कर सकते हैं। मैं कुछ बैक्टीरिया का नाम लिखूँगा यहाँ पर, फिर से क्लॉस्ट्राइडियम, लेकिन स्पीशीज का नाम भी लिखूँगा, Clostridium butylicum, Clostridium butylicum. Clostridium butylicum gives us, या इससे हम निकाल सकते हैं vitamin B two. Vitamin B two is also known as riboflavin. Vitamin B two, ठीक है जी। तो एक और बैक्टीरियम है बेटा, Bacillus megaterium, Bacillus megaterium, Bacillus megaterium, and इसके साथ मैं एक और लिखूँगा Propionibacterium, Propionibacterium, Bacillus megaterium and Propionibacterium. ये दोनों से हम निकाल सकते हैं vitamin B twelve. Vitamin B twelve is also known as cyanocobalamin.
ठीक है, देन आप ई कोलाई को जानते होंगे। ई कोलाई जो इंसान के इंटेस्टाइन्स में रहता है लेकिन कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। ई कोलाई बैक्टीरियम से हम विटामिन्स हासिल कर सकते हैं। कौन कौन से? विटामिन ई। बेटा जी विटामिन ई को हम टोकोफेरॉल भी बोलते हैं, tocopherol. Then vitamin K, vitamin K is also known as phylloquinone. ठीक है, तो बैक्टीरिया से हम बेटा विटामिन्स भी निकाल सकते हैं। आप अंदाजा लगा सकते हो कि बैक्टीरिया हमारे लिए कितना फायदेमंद है, कितने ये यूजफुल है। ठीक है, नेक्स्ट मैं आपको बता सकता हूं some bacteria decompose, some bacteria can decompose harmful substances as well. Harmful substances as well. कुछ बैक्टीरिया हार्मफुल सब्सटेंसेस को भी डिकम्पोज करते हैं। For example Acetobacter, Acetobacter species, Acetobacter aceti नहीं, कैन डिकम्पोज डीडीटी। आपको पता है डीडीटी एक इंसेक्टिसाइड है। डीडीटी को हम यूज किया करते थे अपने खेतों में इंसेक्ट्स और वीड्स को मारने के लिए, लेकिन ये डीडीटी नॉन बायोडिग्रेडेबल है, ये डिकम्पोज नहीं होता, ठीक है ना। बट कुछ बैक्टीरिया डीडीटी को डिकम्पोज कर सकते हैं, लाइक एसिटोबैक्टर। जी नेक्स्ट मैं लिख सकता हूं बेटा, bacteria can act as pollution indicators.
Bacteria can act as pollution indicators. They can act as pollution indicators. याद होगा शायद बेटा आप लोगों को, मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में बताया था ना कि बैक्टीरिया वाटर को पॉल्यूट करते हैं। कौन से बैक्टीरिया? मैंने आपको बताया था कॉलरा वाले बैक्टीरिया और टाइफाइड वाले बैक्टीरिया, ठीक है ना। अब देखिए, इफ हम इसको यहां पर यूज करते हैं, if water has high percentage, high population of Vibrio cholerae, अगर पानी में बहुत सारे विब्रियो कॉलरी होंगे, सैल्मोनेला टाइफी, बहुत सारे सैल्मोनेला टाइफी भी होंगे, इवन ई कोलाई भी बहुत सारे अगर होंगे, then we can say that water, एक मिनट बेटा जी।
हाँ जी बेटा, तो क्या बात कर रहे थे हम? मैंने आपको बताया कि अगर वाटर के अंदर विब्रियो कॉलरी बहुत सारे होंगे, सैल्मोनेला टाइफी बहुत सारे होंगे और ई कोलाई बैक्टीरिया बहुत सारे होंगे, तब हम बोल सकते हैं कि वाटर जो है, water has been polluted by human faecal matter या ह्यूमन स्टूल। अगर ये तीन बैक्टीरिया का परसेंटेज पानी में बहुत ज्यादा है, हम क्लियरली अंदाजा लगा सकते हैं, बोल सकते हैं कि इस पानी का पॉल्यूशन हुआ है इंसान के फीकल मैटर से, इंसान के स्टूल से। ठीक है ना जी? अब आप बोलेंगे सर क्यों? देखो, विब्रियो कॉलरी एक ऐसा बैक्टीरियम है जो इंसान के इंटेस्टाइन्स को अटैक करता है, इंसान को डायरिया कराता है, तो मतलब ये इंसान के स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन में होगा। सैल्मोनेला टाइफी इंसान के इंटेस्टाइन को अटैक करता है, इंसान को डायरिया कराता है, मतलब सैल्मोनेला टाइफी भी इंसान के इंटेस्टाइन में ही होगा। अगर कोई बैक्टीरियम इंटेस्टाइन में है तो ये क्लियर कट बात है कि जब ये इंसान फीकल मैटर स्टूल पास करेगा तो वो उसके फीकल मैटर के साथ बैक्टीरिया भी बाहर आएंगे। ई कोलाई इंसान के इंटेस्टाइन्स में होता है, तो जब इंसान फीकल मैटर पास करेगा तो उसमें ई कोलाई बैक्टीरिया भी होंगे। अगर यही फीकल मैटर पानी के साथ मिक्स हो गया तो जाहिर सी बात है पानी के अंदर ये बैक्टीरिया आएंगे ही आएंगे, है ना? Is it okay बेटा? हाँ, तो ये थे बेटा। इसमें अगर आपको कोई डाउट है तो बताइए, अगर नहीं तो फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये था economic importance of bacteria, right? पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हो गया ना सबका स्क्रीनशॉट? हाँ, बंटी, सौम्या, रश्मि, तेज प्रताप, श्रुति, सबका हो गया। देखिए बेटा, ये हमने बैक्टीरिया के बारे में सारी कहानी पढ़ ली। हमने बैक्टीरिया का शेप पढ़ा, बैक्टीरिया का मोटिलिटी पढ़ा, बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर पढ़ा, बैक्टीरिया का रेस्पिरेशन, न्यूट्रिशन, बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन और बैक्टीरिया का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़ा। ठीक है ना? किंगडम मोनेरा का सबसे बड़ा टॉपिक था ये बैक्टीरिया। अब हम पढ़ेंगे इसके बाद सायानोबैक्टीरिया के बारे में।
आर्की बैक्टीरिया के बारे में, हम पढ़ेंगे माइकोप्लाज्मा के बारे में, then kingdom Monera खत्म। ठीक है, उसके बाद हम जाएँगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पे, उसमें हमने पढ़ना है kingdom Protista and kingdom fungi. ठीक है, बट वो हम अगली क्लास में स्टार्ट करेंगे क्योंकि आज हमारे पास कम टाइम है, खत्म स्टार्ट ही नहीं हो पाएगा तो खत्म होने की बात ही नहीं है। ठीक है ना बेटा? तो मिलते हैं बेटा अगली क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and thank you. आप क्लास छोड़ सकते हैं बेटा। Okay bye, take care.